रेड बटन दबाकर मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हाई अब्रिवान मैं शांती स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे कुकिंग जान कुक विद एसस में आज मैं आपके साथ रेसिपी एंट ट्रिक दोनों शेयर करने वाली हूँ कि किस तरह से हम कोल्ड कॉफी बना सकते हैं दो तरीके से वो भी बिना मिक्सर और बिना मशीन का यूज़ किये तो चल ये फिर शुरू करते हैं तो इससे बनाने के लिए हमें चाहिए एक ग्लास दूद थोड़ी सी आइस क्यूब्स एक चम्मच कॉफी पाउडर दो चम्मच चीनी और थोड़ी सी चॉकलेट सिरप सेम कॉंटिटी लगेगी दोनों तरह की कॉल्ड कॉफी बनाने के लिए तो सबसे पहले मैं दोनों ग् जाएगा और दो मिनट के लिए हम इसे फ्रिज में रख लेंगे ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए सबसे पहले हमें चाहिए इस तरीके का कोई गहरा बर्तन और एक विस्कर मैंने यहां पर लोटा लिया है आप कोई भी परतन यूज कर सकते हैं इसमें डालेंगे हम लइड़ करें इस तरह से चला लेंगे ताकि यह सब अच्छे से मिक सो जाए और इसके बाद इन्हें दोनों यह बीच में अच्छे से पॉसाकर इस तरह से चला लूज के विडियो में देख सकते हैं ऐसह ताकि अच्छा सा फ्रयट काफिमें आज़ा गया अग ऑध्य तो दूसरा तरीका है इसे वाटल बॉटल में बनाना, सबसे पहले कोई भी एक वाटल बॉटल आप ले रीचे और इसमें जो सारे इंग्रीडियन्स है कॉफी बनाने के उसे हम डाल लेंगे अब इसका जो बॉटल का ढखन है उसे टाइटली लगा लेंगे और बस अब कुछ नहीं करना है अब हमें सिर्फ इस बॉटल को अच्छे से करना है शेक तो करीबन एक मिनिट तक हमें शेक करना होगा और बहुत ही अच्छा सा फ्रॉट इसमें भी आ जाएगा सारे इंग्री से बिना मशीन के कॉफी हमारे बिल्कुल रेडी है यह बहुत ही टेस्टी होती है पीने में और देखे कितना अच्छा इंट्रस्टिंग लगता है इस तरह से इसका अगर ग्लास डेकुरेट कर लिया जाए तो तो कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कॉमें सेक्शन में जरूर बताईएगा अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा मिलती हूँ एक और नहीं वीडियो में टिल दिन टेक केर बाबाई